Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. दोस्तों यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने सैमसंग गैलेक्सी m14 के फ़ोन में दोस्तों fingerprint screen lock कैसे लगाएंगे। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करना है। इसके बाद आपको थोड़ा नीचे आना है, लॉक स्क्रीन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। लॉक स्क्रीन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को कुछ ऐसा इंटरफेस मिलता है। सबसे ऊपर लॉक स्क्रीन टाइप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद पहले आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा सबसे नीचे fingerprint, लेकिन उससे पहले आपको अपना जो है पासवर्ड वगैरह जो भी लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं, वरना आप fingerprint के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा पैटर्न पिन पासवर्ड, तो तीनों में से जो भी आपको बनाना है पैटर्न बनाना है, पैटर्न पर क्लिक करके कंफर्म कर देंगे। इसके बाद पैटर्न आपका बन जाता है। इसके बाद दोस्तों आपको अपना fingerprint सेंसर में पूरा fingerprint को स्कैन करना है अच्छी तरीके से, हंड्रेड परसेंट आप लोगों को स्कैन कर लेना है। पूरी अच्छी तरीके से आपको स्कैन करना है। जब अच्छी तरीके से स्कैन करेंगे तब आपका fingerprint सेंसर काफ़ी फास्ट वर्क करता है। तो यहाँ पे हम हंड्रेड परसेंट इसको जो स्कैन कर लेते हैं। इसके बाद फाइनली fingerprint ऐड हो जाता है। ऐड पर क्लिक करके और ऐड, ऐड कर सकते हैं। डन पर क्लिक करके इसको कंफर्म कर देते हैं। अब देख सकते हैं हमारे फ़ोन में fingerprint ऐड हो चुका है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।